नमस्कार और देर आए दुरुस्त है, लेकिन मैं कहना चाहूंगा मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब को बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप isl में आ चुके हैं। फाइनली जो चल रहा था स्ट्रगल की आ, दोनों कोलकाता जायंट्स तो पहुंच चुके हैं, मोहन बागान ईस्ट बंगाल isl में, बट मोहम्मडन कब आएगा? फाइनली आ गए, वो भी मेरिट में आए, मतलब कि क्वालिफाई करके आए, तो वो ज़्यादा बड़ी बात है मेरे हिसाब से। तो चलिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। और देखिए, मैं इससे पहले कि मैं मोहम्मडन की तारीफ के पुल बांधूं कि कैसा उनका सीजन रहा, कैसे उन्होंने, है ना, मतलब कैसे पहुंचे, उसके पहले मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि, कि वेस्ट बंगाल का कहें या कोलकाता का कहें, मतलब वो सुनहरा जो गोल्डन वो एक टाइम था जब उनके तीनों क्लब्स खेलते थे टॉप, अब वापस से देखने को मिलने वाला है। और एक और चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि क्या वो डोमिनेंस जो था कोलकाता football का, क्या वो भी वापस आ गया है? क्यों बोल रहा हूं मैं ऐसा? इसलिए बोल रहा हूं, आप देखिए डूरंड कप कौन जीतता है? Mohun Bagan super giants. Super cup कौन जीतता है? ईस्ट बंगाल। ileague कौन जीतता है? मोहम्मडन। अब बचा isl, और उसमें भी ऐसे चांसेस लग रहे कि क्या मोहन बागान isl जीत जाएगा। तो मतलब कोलकाता का जो डोमिनेंस है वो हमको फिर से दिखाई दे रहा है, मतलब टॉप लेवल की हम बात करते हैं तो। तो चलिए, अच्छी बात है कि जो लेगेसी बोलते हैं ना, वो रहना चाहिए, बरकरार रहना चाहिए। तो अच्छी बात है कि ईस्ट बंगाल फैंस isl में आ चुके हैं, मोहन बागान फैंस isl में आ चुके हैं, नाउ मोहम्मडन है। तो अब जो राइवलरी है ना, उसका एक अलग मजा आने वाला है। तो चलिए मोहम्मडन की बात करते हैं कि क्या सीजन रहा उनका। सबसे पहले मैं तारीफ करना चाहूंगा तो कोच की तारीफ करना चाहूंगा, आंद्रे चेर्निसो जो कि रशियन कोच है, उन्हीं का ये पूरा टेक्टिकल जो कह सकते हैं कि टीम जो बिल्ड करी उन्होंने, that is मतलब वो काबिल तारीफ काम है कि किस तरीके से उन्होंने सबसे पहले टीम बनाई है। आप देखिए कितनी एक बैलेंस टीम है। आप देखिए बेंच स्ट्रेंथ पे जाइए, आप उनके यंग indian साइनिंग्स को देखिए, आप उनके फॉरेन प्लेयर्स को देखिए, एवरीथिंग इतना बैलेंस्ड है ना, कोई बहुत बड़ा प्लेयर है, कोई बहुत बड़ा नाम है, और जिस टाइप की साइनिंग उन्होंने करी है, आप देखिए उनके इस सीजन के बात करें, अगर आप फॉरेन साइनिंग्स की बात करें, फॉरेन साइनिंग्स में जो उनके बहुत ही जो साइन करे प्लेयर है वो कितने सही चले। जैसे एलेक्सिस गोमेज की बात करें, जिस तरीके से उनके असिस्ट आए हैं और जो कॉम्बिनेशन बना है उनका एडी हर्नांडेज के साथ, कितना शानदार है। और उनके जो उज्बेकिस्तान के जो मिडफील्ड है जो कासिमो, उन्होंने भी कितना शानदार परफॉर्मेंस दिया। या उनके अदर फॉरेन प्लेयर्स की बात करें, लेकिन ये तीन जो नाम निकल के आते हैं ये मेनली बहुत शानदार परफॉर्मेंस दिया उन्होंने इस सीजन। और देखिए मैं इनके यंग indian प्लेयर्स जो इन्होंने साइन किए थे और किस तरीके से चले उनकी बात करूं, उससे पहले मैं एक बात कहना चाहूंगा कि इनके गोलकीपर जो पदम छेत्री है, मतलब इनके बारे में किसी ने उतना नहीं सोचा होगा कि किस तरह का गेम खेल सकते हैं, खेलेंगे जो भी है, लेकिन आप ये देखिए कि क्या स्काउटिंग रही एंड क्या परफॉर्मेंस रहा, मतलब क्लास। इसी को कहते हैं कि हीरे की परख है ना, कोच, स्काउटिंग टीम जो भी करती है। और उसके बाद इन्होंने जो प्लेयर्स की साइनिंग करी थी, indian यंग प्लेयर्स, सबसे पहला नाम लूंगा डेविड लालसांगा। मतलब इस प्लेयर ने क्या इंप्रेस किया फैंस को भी और पूरे indianfootball मतलब पूरे मैनेजमेंट को भी मैं कह सकता हूं। उसके बाद देखिए इनके जो दूसरे प्लेयर है विकास सिंह, जो कि एक न्यू साइनिंग थी और एक इंप्रेसिव परफॉर्मेंस रहा है, जिसलिए लिया था वो करके दिखाया। और इनके जो एक और प्लेयर थे लालरेम सांगा, इन्होंने भी क्या क्वालिटी परफॉर्मेंस करके दिखाया। तो ये तीनों ही प्लेयर्स बहुत ही क्वालिटी प्लेयर्स रहे इस सीजन में, indian प्लेयर्स की बात करें। हालांकि देखिए ये पूरा टीम वर्क था, पूरी टीम ने बहुत अच्छा खेला, डिफेंस, मिड, अटैकिंग लाइन, तब जाके ये पॉसिबल हुआ है कि वो isl में प्रमोट हुए। और देखिए टीम मैनेजमेंट की भी उतनी तारीफ है और प्लेयर्स की भी उतनी तारीफ है। और देखिए कि एक ही मैच हारे पूरे सीजन में, एक ही मैच, और दे क्वालिफाइड फॉर द मतलब isl के लिए। और देखिए मैं एक और चीज ये कहना चाहूंगा, जैसे कि मोहम्मडन के यंग indian प्लेयर्स ने जिस तरीके का परफॉर्मेंस दिखाया, या अदर ileague में भी प्लेयर्स, लाल बियाकनिया की बात करें या अदर श्रीनिधि के प्लेयर्स कहें, गोकुलम में कहें, जो भी है, बहुत सारे indian प्लेयर्स मैं नाम लूंगा तो बहुत सारे नाम निकल के आए हैं जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। इससे एक चीज क्या निकल के आई, जैसे कि जो, अ, मैनेजर है या जो डायरेक्टर की बात करें जो, अ, मोहम्मडन के, उन्होंने भी एक बात कही कि ileague में जो indian प्लेयर्स है भाई, they are no less than है ना क्वालिटी के हिसाब से isl के प्लेयर्स, because यहाँ पे आप देखिए कितनी क्वालिटी परफॉर्मेंस हमारे indian प्लेयर्स दे पा रहे हैं। जब वो isl में जाते हैं तो थोड़ी सी चीजें अलग होती है, अदरवाइज क्वालिटी के हिसाब से देखेंगे तो जो indian प्लेयर्स ileague में खेल रहे हैं they are also very good. और यहां से भी जो बात बोल रहे हैं सभी फैंस भी कि ileague से भी प्लेयर कंसीडर करना चालू करें, if you are looking for है ना वो रिप्लेसमेंट चाहिए या स्कोरिंग वाला प्लेयर चाहिए, then वो चीजें ileague के प्लेयर्स दिखा रहे हैं, it's very good, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा। और इसके बाद देखिए एक और चीज निकल के आती है कि आ, सबके दिमाग में एक था कि ileague में जो टॉप कर जाएगा वो isl के लिए प्रमोट हो जाएगा, तो एक्चुअल में बात वैसी एक्चुअल में तो थी नहीं। अभी देखिए क्योंकि मोहम्मडन भी अभी isl में आ रहा है तो उसको भी कुछ क्राइटेरियाज जो है उसको फुलफिल करना है, then they can play in isl। ठीक है, वैसे तो वो बिल्कुल, आ, कर सकते हैं, they are enough है ना, सब चीजें हैं उनके पास। लेकिन एक जो एक बात थी ना कि isl के लिए आना है तो ileague में आप विन कर लो तो isl में आ जाओगे। अब लेकिन देखिए यहाँ पे कितने सारी चीजें थी ना कि फाइनेंशियली उस लेवल को मैच करना चाहिए, तो वो सब चीजें हैं ना आपके पास, चीजें सब चीजें अवेलेबल होना चाहिए। जैसे कि मोहम्मडन जो है क्या चीजें उनके पास अभी अवेलेबल है, और एक और जो चीज है जो मेनली है जिसकी उनको जरूरत है जिससे वो isl में खेल पाएंगे। तो देखिए क्लब लाइसेंसिंग क्राइटेरिया जो है उसमें तो फुलफिल कर रहा है, ऐसा मोहम्मडन का कहना है। उनके पास इंफ्रास्ट्रक्चर सही है, उनके पास एडमिनिस्ट्रेशन सही है, और स्पोर्टिंग और फाइनेंशियल क्राइटेरिया को भी वो फुलफिल कर रहे हैं। लेकिन एक और चीज है जिसको मोहम्मडन को फुलफिल करना है if they want to play in isl, और वो है बैंक गारंटी, जो कि लगती है 100 करोड़ रुपए की।
isl में अगर आपको खेलना है आपको 100 करोड़ की बैंक गारंटी होना चाहिए। तो अब आप बताइए, अगर खुद सोचिए, श्रीनिधि ये कर सकता था, मोहम्मडन कर सकता है, ठीक है, और एस क्योंकि कॉन्फिडेंट है, उन्होंने कहा है कि वी नीड 100 करोड़ की bank guarantee but we are confident enough कि हम वो कर लेंगे, ठीक है, ये ऐसा उनका कहना है उनके साइड से, उनकी मैनेजमेंट का। अब लेकिन यहाँ पे सेम बात में एक मेरे जस्ट दिमाग में आई है कि आप खुद बताइए कि अदर जो ढेर सारे क्लब्स है, अगर मान लीजिए वो isl के लिए प्रमोशन ले लेते हैं, ileague जीत जाते हैं, देन कितनी तकलीफ होती है उनको 100 करोड़ की बैंक गारंटी लेने के लिए, इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेज करने के लिए, बताइए एडमिनिस्ट्रेशन सही करने के लिए कितना मुश्किल था। तो क्या ये आपको लगता है कि ये सही बात है कि ileague में आप टॉप करने से isl में आने वाले हो? नहीं, ये नहीं है सही बात। आपको क्राइटेरिया भी तो फुलफिल करना है। अब देखिए यहाँ पर बंकर हिल जो है, मोहम्मडन, आपको पता है कि बंकर हिल उनका इन्वेस्टर है, तो उनके पास 51% जो है वो ओनरशिप थी। तो जैसे ही isl में आएंगे तो उनके पास 61% हो जाएंगे। तो अभी मोहम्मडन जो है बंकर हिल के अलावा भी और तलाश कर रहा है कि कहाँ से और उनके पास पैसा आए, और उन्होंने ये भी कहा है कि सीएम जो है ममता बनर्जी वो भी शायद उनकी सपोर्ट करेंगे। तो लेट्स सी। बाकी मोहम्मडन तो खेलने वाला isl में, इसकी कोई चिंता की बात नहीं। जैसे पंजाब एफसी खेल रहा है, same to same they will also play, और बहुत मजा आने वाला है बिकॉज आपको अब जो है ऐसा समझ लीजिए कि जो कोलकाता डर्बी है वो अब और ज्यादा खतरनाक देखने मिलेगी, क्योंकि तीनों ही क्लब आ गए। और isl में जो क्लब्स भी बढ़ रहे हैं वो भी खुशी की बात है कि क्लब्स बढ़ाना है हमको जल्दी से 18 19 20 क्लब करना है, तो वो भी आ, फिर लीग सिस्टम जो और अच्छा हो जाएगा। तो देखते हैं क्या होता है, कितने जल्दी है, कितने टाइम लगेगा उस चीज़ को करने में। तो आपकी क्या राय है मोहम्मडन के ऊपर, क्या कहना चाहेंगे? मोहम्मडन को कई लोग चाहते थे कि मोहम्मडन आए, finally they are in the isl, और तीनों कोलकाता के जायंट्स इन isl, सबसे बड़ी बात तो ये भी है। तो लेट्स सी कि आ, अब अगली बार जो है मेरे ख्याल से क्या श्रीनिधि के लिए रास्ता साफ हो गया है क्या? <laughs> देखते हैं क्या होता है कि अगले साल, बाकी इस साल भी काफी लोग बोल रहे थे, मैं भी बोल रहा था कि मे भी शायद श्रीनिधि आ सकता है, उनका भी एक अच्छा रन रहा था, लेकिन ठीक है मोहम्मडन आया है, वो भी बहुत खुशी की बात है। तो आपके जो भी थॉट्स हैं मोहम्मडन के लिए आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा, और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।